Hello students, how are you? आज की hindi कक्षा में आप सबका स्वागत है। अब सब बच्चे अपनी उत्थान hindi व्याकरण बुक और रफ कॉपी निकाल लीजिए। अब सब बच्चे पेज 82 लेसन 14 निकाल लीजिए और आ जाइए हमारे आज के टॉपिक के साथ। हमारा आज का टॉपिक है क्रिया। बच्चों, हमारा क्रिया पढ़ने का उद्देश्य क्रिया की परिभाषा और उसके भेदों को जानना है। क्रिया का अर्थ होता है काम। जिन शब्दों से किसी कार्य के करने या होने का बोध हो उसे हम क्रिया कहते हैं। क्रिया के विस्तार पूर्वक चर्चा करने से पहले हम एक नज़र इन चित्रों और उनके नीचे लिखे वाक्यों पर डालते हैं। हाँ तो बच्चों, पहले चित्र में बच्चा क्या कर रहा है? संजय लिख रहा है। संजय कौन सा काम कर रहा है? लिखने का। सेकंड, मोहित भाग रहा है। तो बेटा मोहित क्या कर रहे हैं? मोहित भागने का काम कर रहा है। नेक्स्ट, बच्चे खेल रहे हैं। तो बच्चों, इसमें बच्चे क्या कर रहे हैं? बच्चे खेलने का काम कर रहे हैं। आओ बच्चों, कुछ उदाहरण अब हम बुक से पढ़ते हैं। जैसे फर्स्ट पिक्चर देखिए, प्रांजलि पुस्तक पढ़ रही है। तो बच्चों, इसमें प्रांजलि क्या कर रही है? पढ़ने का काम कर रही है। वेदिका साइकिल चला रही है। तो बच्चों, वेदिका क्या कर रही है? साइकिल चलाने का काम कर रही है। तो इसका मतलब जितने भी वाक्य अभी तक हमने पढ़े उन वाक्यों में कोई ना कोई कार्य हो रहा है। तो बच्चों, जिन शब्दों से किसी कार्य के करने या होने का बोध हो उन्हें हम क्या कहते हैं? क्रिया। हाँ, तो अब इस पिक्चर की तरफ देखो बच्चों। वैसे तो प्रत्येक वाक्य में क्रिया का होना आवश्यक होता है और कई बार क्या होता है कि जो क्रिया है मोस्टली वाक्य के एंड में होती है और कई बार जैसे एग्जाम्पल, इतनी देर तक कहाँ थी? बबीता के घर। वैसे अपने आप में ये वाक्य कंप्लीट है, इसमें क्रिया नहीं दी हुई तो भी ये वाक्य कंप्लीट है। कई बार क्या होता है कि क्रिया जो है वो लुप्त रहती है। लुप्त का मतलब होता है गायब। ये वा, वाक्य इस प्रकार कंप्लीट होगा, बबीता के घर थी। हाँ तो बच्चों, अब हम बढ़ते हैं क्रिया के मूल रूप की तरफ। क्रिया के मूल रूप को, मूल रूप का मतलब होता है मेन वर्ड को हम क्या कहते हैं? धातु। लिंग, काल और अवस्था से इसका रूप बदलता रहता है, जैसे पढ़, बैठ, लिख आदि क्रिया के मूल रूप हैं। जब इनके साथ ना प्रत्यय जुड़ जाता है तो ये शब्द बन जाते हैं, जैसे बैठ प्लस ना बैठना, पढ़ प्लस ना पढ़ना, देख प्लस ना देखना, उठ प्लस ना उठना, हंस प्लस ना हंसना, चढ़ प्लस ना चढ़ना, बोल प्लस ना बोलना, लिख प्लस ना लिखना, जाग प्लस ना जागना, घूम प्लस ना घूमना, सो प्लस ना सोना, बैठ प्लस ना बैठना, गा प्लस ना गाना। बच्चों, अब हम कर्म के आधार पर क्रिया के भेद पढ़ेंगे। कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं? दो, सकर्मक क्रिया, अकर्मक क्रिया। सबसे पहले हम सकर्मक क्रिया डिस्कस करेंगे। हाँ तो बच्चों ये क्या लिखा है? बच्चे क्रिकेट खेलते हैं। हाँ तो बच्चों इसमें क्रिया कौन सी है? खेलते। हाँ तो बच्चों क्या क्रिया से कोई क्वेश्चन पुट हो रहा है? बच्चे क्या खेलते हैं? क्रिकेट। अगर हमें क्रिया से क्वेश्चन पुट करने पर आंसर मिल जाता है तो वह हमारी कौन सी क्रिया होती है? सकर्मक क्रिया। बच्चों अब हम कुछ उदाहरण बुक से पढ़ते हैं। जैसे मोहित पुस्तक पढ़ता है, तो बच्चों इसमें क्रिया कौन सी है? पढ़ता है। तो मोहित क्या पढ़ रहा है? पुस्तक। तो ये कौन सी क्रिया हुई? सकर्मक। नेक्स्ट पिक्चर देखिए, मजदूर मकान बनाते हैं, तो इसमें क्रिया कौन सी है? बनाते हैं। क्या बना रहे हैं मजदूर? मकान। तो इसका मतलब ये कौन सी क्रिया हुई? सकर्मक। इसका मतलब ये है कि जिन क्रियाओं का कर्म होता है उन्हें हम कौन सी क्रिया कहते हैं? सकर्मक। सकर्मक क्रिया के भी बच्चों आगे दो भेद होते हैं, एक कर्मक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया। जैसे माता जी बटन लगा रही हैं, तो माता जी कौन सा काम कर रही हैं? बटन लगाने का। तो बेटा इसमें क्रिया का कर्म कौन सा है? बटन। तो कितने कर्म आए हैं इसमें? एक। तो जिसमें एक कर्म होता है उसे हम एक कर्मक क्रिया कहते हैं। बच्चों अब कुछ उदाहरण हम बुक से पढ़ते हैं। जैसे अकरम पेन से लिखता है, तो बच्चों इसमें कर्म कौन सा है? पेन। कितने कर्म आए हैं इसमें? एक। नेक्स्ट, पूजा झाड़ू से सफाई करती है। हाँ तो बेटा इसमें कर्म कौन सा है? झाड़ू। कितने कर्म आए हैं इसमें? एक। तो जिसमें क्रिया का एक कर्म होता है उन्हें हम कौन सी क्रिया कहते हैं? एक कर्मक क्रिया।
हाँ तो बच्चों, हमारा अगला भेद है द्विकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं के दो कर्म होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? द्विकर्मक क्रिया। एग्जाम्पल, पुत्र ने पिता को पत्र लिखा। तो बच्चों, इसमें कौन कौन से कर्म हैं? पिता और पत्र। तो ये कौन सी क्रिया हुई? सकर्मक क्रिया। बच्चों, द्विकर्मक क्रिया के कुछ उदाहरण अब हम बुक से पढ़ते हैं। जैसे माँ बेटी को पत्र लिखना सिखाती है। तो बच्चों, इसमें कौन कौन से कर्म आए हैं? बेटी और पत्र। तो ये कौन सी क्रिया हुई? द्विकर्मक क्रिया। अध्यापिका विद्यार्थियों को कविता पढ़ाती है। तो बच्चों, इसमें कर्म कौन कौन सा है? विद्यार्थियों और कविता। तो इसमें क्रिया के कितने कर्म आए हैं? दो। तो ये कौन सी क्रिया हुई? द्विकर्मक क्रिया। अब नेक्स्ट भेद क्रिया का अकर्मक क्रिया। तो बच्चों, जिस क्रिया का कर्म नहीं होता उसे हम कौन सी क्रिया कहते हैं? अकर्मक। एग्जाम्पल देखिए, बच्चे खेलते हैं। तो बच्चों, इसमें क्रिया कौन सी है? खेलते हैं। तो अब इसमें क्वेश्चन पुट हो रहा है, क्या खेलते हैं? क्या हमें आंसर मिल रहा है? नहीं। तो ये कौन सी क्रिया हुई? अकर्मक क्रिया। बच्चों, अब कुछ उदाहरण हम बुक से पढ़ते हैं। हिना सो रही है। अब देखो, इसमें क्रिया कौन सी है? सो रही है। अब हमें नहीं पता हिना कहाँ सो रही है, तो अब हमें इसके इसमें क्रिया का कर्म जो है वो नहीं मिल रहा। तो ये कौन सी क्रिया हुई? अकर्मक। नेक्स्ट, सुभाष पढ़ रहा है। तो बच्चों, इसमें क्रिया कौन सी है? पढ़ रहा है। अब हमें नहीं पता कि सुभाष क्या पढ़ रहा है, तो इसका मतलब ये कौन सी क्रिया हुई? अकर्मक क्रिया। नेक्स्ट, मोर नाचता है। तो इसमें बच्चों क्रिया कौन सी है? नाचता है। तो क्या इसमें क्वेश्चन पुट हो रहा है कि कहाँ नाच रहा है? अगर हो रहा है तो हमें नहीं पता कि मोर कहाँ नाच रहा है, तो ये कौन सी क्रिया हुई? अकर्मक क्रिया। बच्चों, संरचना के आधार पर क्रिया के कितने भेद होते हैं? चार। संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया। बच्चों, अब हम संयुक्त क्रिया डिस्कस करेंगे। रिया स्कूल चली गई। तो बच्चों, इसमें कितनी क्रियाएं आई हैं? दो, चली और गई। चली जो है उसे हम कौन सी क्रिया कहते हैं? मुख्य क्रिया। और गई जो है वह हमारी कौन सी क्रिया है? सहायक क्रिया।
बच्चों, अब हम संयुक्त क्रिया के कुछ उदाहरण बुक से पढ़ते हैं। युद्धवीर ने होमवर्क कर लिया। तो बच्चों, इसमें कौन कौन सी क्रियाएं आई हैं? कर, जब पहली क्रिया होती है उसे हम क्या कहते हैं? मुख्य क्रिया। और दूसरी क्रिया कौन सी आई है? लिया। तो शेष जो क्रियाएं होती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? सहायक क्रियाएं। रेलगाड़ी चल पड़ी। हाँ, तो बेटा इसमें कौन कौन सी क्रियाएं आई हैं? चल और पड़ी। चल कौन सी क्रिया है? मुख्य क्रिया, क्रिया। और पड़ी कौन सी क्रिया है? सहायक क्रिया। बच्चों, मुख्य क्रिया के साथ आने वाली अन्य क्रियाएं रंजक क्रियाएं कहलाती हैं। रंजक क्रिया मुख्य क्रिया के साथ जुड़कर अर्थ में विशेषता लाती हैं। जैसे दादी जी अस्पताल से आ गई। इस वाक्य में आ मुख्य क्रिया है और गई रंजक क्रिया है। दोनों क्रियाएं मिलकर संयुक्त क्रिया आना का अर्थ दर्शा रही हैं। बच्चों, हमारा नेक्स्ट भेद है नाम धातु क्रिया। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि शब्दों से बनने वाली क्रियाएं नाम धातु क्रियाएं कहलाती हैं। जैसे बेटा जुठलाना छोड़ दो, तो इसमें जुठलाना वर्ड जो है वह झूठ से जुठलाना क्रिया बनी है। बच्चों, अब हम नाम धातु क्रिया के कुछ उदाहरण बुक से पढ़ते हैं। जैसे बच्चों को हर समय फटकारना नहीं चाहिए। तो बच्चों, यहाँ पर फटकार एक संज्ञा शब्द है और उससे क्रिया क्या बनती बनी? फटकारना। तारों का टिमटिमाना मन मोह लेता है। तो बच्चों, इसमें टिमटिम संज्ञा शब्द है और टिमटिम से क्रिया बनी टिमटिमाना। बेटी शर्माना छोड़ दो, इसमें शर्म जो है वह एक संज्ञा शब्द है और उससे क्रिया क्या बनी? शर्माना। बच्चों, अब हम संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा अनुकरणवाची शब्दों से निर्मित कुछ नाम धातु क्रियाएं पढ़ेंगे। जैसे संज्ञा से शर्म शर्माना, झूठ झुठलाना, फिल्म फिल्माना, बात बतियाना, लात लतियाना, दुख दुखाना, हाथ हथियाना, लोभ लुभाना। बच्चों, अब सर्वनाम से अपना अपनाना, बच्चों, अब विशेषण से गरम गरमाना, पागल पगलाना, लंगड़ा लंगड़ाना, नरम नरमाना, लज्जा लज्जाना, लालच ललचाना। नंबर फोर, अनुकरणवाची शब्दों से। अनुकरण का मतलब होता है कि उन वर्ड्स को रिपीट करना, जैसे गुनगुन गुनगुनाना, थर थर थरथराना, हिन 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 हिनाना, खटखट खटखटाना, घर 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 घराना, थप थप थपथपाना। बच्चों, आज के सेशन में हमने पढ़ा क्रिया क्या होती है। क्रिया के कर्म के आधार पर दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया तथा संरचना के आधार पर क्रिया के चार भेद होते हैं, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया तथा पूर्वकालिक क्रिया। इस सेशन में हमने संयुक्त क्रिया और नाम धातु क्रिया पढ़ी और बच्चों अगले सेशन में हम बाकी के दो भेद पढ़ेंगे।